गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। मेरा नाम है राहुल और मैं दूंगा आपको हिंदी ग्रामर का प्रैक्टिस सेट। तो इसमें हिंदी ग्रामर का प्रैक्टिस सेट होगा, साथ में ट्रिक्स होंगी, कुछ एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस होंगे, प्लस इसमें करंट अफेयर के भी कुछ क्वेश्चन हम शामिल करते हैं, स्टैटिक फैक्ट्स भी बताते हैं हम आपको, ठीक है। तो तीन सब्जेक्ट आपके एक तरीके से इसमें कवर हो जाते हैं, ठीक है। पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे। कपिलेश्वर शब्द में बतानी है कि संधि कौन सी होगी। तो देखो कपिलेश्वर है, ईश्वर ऐसे लिखते हैं या ऐसे लिखते हैं या इस तरीके से लिखा, इस तरीके से लिखा जाता है ईश्वर। तो कपिल धन ईश्वर क्या हो जाएगा, कपिलेश्वर। तो अब इसमें ज़रूरी नहीं है आपको संधि आती हो, ज़रूरी ये है कम से कम ईश्वर तो लिखना आता हो, ईश्वर भी लिखना आ गया ना तो भी आप निकाल लोगे, ठीक है। आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट, बार बार, बार बार में कौन सा समास है। देखो समास ना पदों की प्रधानता के आधार पर चार प्रकार के, अर्थ के आधार पर छः प्रकार के होते हैं। समास का विलोम क्या होता है, व्यास। देखो बार बार कहीं पे भी कोई द्विरुक्ति हो जाए, क्या हो जाए, द्विरुक्ति, उपसर्ग आ जाए, अव्यय आ जाए, कहीं पे भी भर पार ये आ जाए, तो इन सब में क्या होता है, इन सब में हमेशा अव्ययीभाव समास होता है। अव्ययीभाव समास में क्या होता है, पहला या पूर्व पद प्रधान होता है, ठीक है, याद रखना। नेक्स्ट, नयन में संधि बतानी है। देखो ऐसे याद रखना, मैं आपको बता देता हूँ, न य न। अब जो ये ना है ना, इसमें क्या है, न प्लस अ, ये है, ठीक है। अगर मैं ये लिखता ना य न, इसमें क्या है, ये न प्लस आ, इसमें बड़ा आ है। जब एक आ हो तो एक मात्रा लगाना, जब दो आ हो तो दो मात्रा लगाना। इतना तो सीख सकते हो कि एक आ है तो एक मात्रा, दो है तो दो। इसी तरीके से पवन, पवन में एक आ है तो एक मात्रा लगती है, तो एक मात्रा होगी, आंसर हो जाएगा ये, ठीक है। इसमें अब एटलीस्ट इतना तो सीख ही सकते हैं आप लोग। संधि आना ना बहुत ही ईजी चीज़ है, बेसिक जानकारी हो तो। देखो इस क्वेश्चन का आंसर मैं कैसे निकालूंगा, देखो मुझे नहीं आ रहे सारे, मगर मुझे ये पता है गौ मतलब क्या होता है। गाय के पर्यायवाची मैंने कई बार बताया, तो बोला है कि गऊ होता है, गऊ होता है तो गऊ ये रहा। तो गऊ का रस कौन सा होता है, दूध। गऊ माता में क्या देती है, दूध। तो ये ऑप्शन बी का क्या हो जाएगा, ए, और बी का ए किसमें दे रखा है, बी का ए दे रखा है यहाँ, केवल इसी ऑप्शन में। तो क्या हो जाएगा, इसका हो जाएगा ये। अब पहले का हो जाएगा चार, मुद्री का क्या हो जाएगा, अंगूठी, और ये तीसरे का हो जाएगा सी, झल्लिका झींगुर, और कीर मतलब होता है तोता। अब देखो होशियार बच्चे पता है क्या करेंगे, जो कीर मतलब तोता होता है ये भी याद कर लेंगे, झिल्लिका होता है आपका झींगुर ये याद कर लेंगे, मुद्र का मतलब अंगूठी, ये सारा याद कर लेंगे। अब इस तरीके से आप निकाल लिया करो आंसर। नेक्स्ट, अब देखो इसमें से पूछ रहा है कि वाच्य के भेद कौन सा नहीं है। वाच्य कितने प्रकार के होते हैं, तीन, कृतवाच्य, कर्मवाच्य, भाववाच्य, यही तो होते हैं, ये नहीं होता कोई। इसमें क्या होती है, अकर्मक क्रिया होती है। इसमें क्या होती है, सकर्मक क्रिया होती है, ठीक है। और इसमें सकर्मक और अकर्मक दोनों हो सकती है, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा, ए, क्योंकि इसमें नहीं पूछा था। नेक्स्ट, आहा, आप आ गए। इसमें जो आहा शब्द क्या है, शब्द उत्पत्ति के आधार पर कितने प्रकार के? चार। कौन कौन से? तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशज। और व्युत्पत्ति या रचना के आधार पर कितने प्रकार के? तीन। रूढ़, यौगिक और योग रूढ़, ठीक है, याद रखना। तो आहा क्या है? आहा अव्यय है। अव्यय कितने प्रकार के होते हैं? चार। क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक, विस्मयादि बोधक। तो ये जो विस्मयादि बोधक चौथे टाइप का अव्यय होता है ना, वो दे रखा है, क्योंकि विस्मयादि बोधक का सिंबल क्या होता है? इस तरीके से बनाते हैं ना, याद रहेगा, ठीक है। सर्वनाम की संख्या कितनी? ग्यारह। और सर्वनाम के भेद कितने? छः। नेक्स्ट, विदेश में जन्म लेने वाले शब्दों को क्या कहते हैं? विदेश मतलब जो विदेशी शब्दों, विदेश मतलब क्या हो जाएगा? विदेशज। आंसर क्या हो जाएगा? डी। तो आंसर क्या है आपका? डी। नेक्स्ट, संस्कार में बताना है कि कौन सा उपसर्ग है। उपसर्ग कहाँ लगते हैं आपके? आगे या शब्द के आदि में। संस्कृत में कितने उपसर्ग? बाईस, ठीक है, याद रखना। अब देखो, वो जो उपसर्ग होते हैं ना, वो शब्दांश होते हैं, ये भी बता दूं, शब्द नहीं होते पूरे। कभी भी अंकी बिंदी दे रखी हो इस तरीके से, तो अंकी बिंदी को किसमें बदल देना? माँ में बदल देना। तो समधनकार संस्कार, आंसर क्या हो जाएगा? सी। नेक्स्ट, अब इसमें विराम चिन्ह का नाम बताना है कि कौन सा है। विराम चिन्ह कामता प्रसाद गुरुजी, इन्होंने बीस बताए। बीस में से जो, जो पूर्ण विराम ये हिंदी का है, बाकी उन्नीस जो है वो किसके हैं? इंग्लिश के हैं, याद रखना, ठीक है। तो कितने विराम चिन्ह की संख्या? बीस, ये कई बार पूछी गई है। तो ये कौन सा दे रखा है? ये दे रखा है अर्ध विराम। क्या है? अर्ध विराम। विराम क्या होता है? ये इस तरीके से पूरा लगता है। अल्प विराम कैसा होता है? हल्का सा इस तरीके से लग जाता है। हंसपद कौन सा होता है? इस तरीके से। अब चार, तीन चार और बताऊंगा, उन्हें याद कर लेना, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखो, इसे कहते हैं उपविराम, दो लगा दे तो इस तरीके से दे दे तो इसे कहते हैं पाद चिन्ह, ठीक है, याद रखना। ये कहते हैं कौन सा? निर्देशक, और ये होता है विवरण चिन्ह। ये चार पांच जो है ना, ये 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 जो है, ये बहुत ज़्यादा कंफ्यूज करते हैं लोगों को, याद रखना इसे। देखो, एक होता है निर्देशक, और इसी तरीके से एक छोटा बन जाए तो इसे कहते हैं योजक, और ये योजक किसमें? द्वंद्व समास में यूज करते हैं। देखो, सब कुछ सीखना पड़ेगा आपको, ऐसा नहीं हो सकता कि दो चार सीख लिए और उससे काम नहीं चल पाएगा। था, व्यंजन की संख्या कितनी? तैंतीस। था किसमें आता है? देखो ऐसे याद हो, दंत, दंत कचट तप, याद है नहीं तो क च ट त प, ये तो याद करना ही पड़ेगा, चाहे कुछ हो जाए। ये नहीं करोगे तो फिर नंबर कटने, फिर मेरे से मत कहना कि नंबर कट गए। और जो डेली पढ़ रहा हूँ ना वो तो कर ही लेना, सच बता रहा हूँ। ये कभी जभी वाले आते हैं ना उनकी कोई बात नहीं, मगर जो डेली पढ़ रहा है वो सबको रटा होना चाहिए, कचट तप कचट तप कचट तप, इस तरीके से, ठीक है। ये कंठ से, ये तालु से, मूर्धन्य, ओष्ठ, दंत, ठीक है। अब और चीज़ बता दूं, थोड़ा मैंने ऊपर नीचे कर दिया क्या, कंठ, तालु, मूर्धन्य, दंत, ओष्ठ। अब देखो दंत है, ये इस ताबर के इससे बोला जाता है, कैसे मैंने याद किया, ये दंत पीछे ता आ रहा है ना, तो ये शुरुआत कहाँ से होती? कंठ से होती किसी चीज़ की। था किसमें आता है? त, थ, द, ध, न आ रहा है ना ये था, तो क्या हो जाएगा आंसर? सी हो जाएगा। अब था और क्या है? ये दूसरा है, तो दूसरे किसमें होते हैं? महाप्राण में। सघोष अघोष में पूछ ले तो क्या है? अघोष है, ठीक है, ये सारी चीज़ याद रखनी। तो था क्या है आपका? पहले बताऊँ, महाप्राण है। क्या है? महाप्राण। और क्या है आपका? अघोष है, याद रखना ये सब। और क्या है आपका? दंत्य है, ठीक है, आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट, जब क्रिया में, जब वाक्य में क्रिया के दो कर्म हो, दो कर्म हो तो कौन सी हो जाएगी? दो कर्मक। एक कर्म हो तो एक कर्मक। नेक्स्ट, इसमें स्त्रीलिंग शब्द बताना है। देखो आप लोग बहुत आसानी से निकाल सकते हो, मगर कैसे कहाँ गलती करोगे वो बता देता हूँ। गलती कैसे कर आओगे? देखो हाथी आ रहा है ये निकाल लोगे, पानी बह रहा है ये निकाल लोगे, इसमें और इसमें कंफ्यूज हो जाओगे अगर आज पहली बार ये क्वेश्चन कर रहे हो तो। और जो डेली देख रहा है उसको नहीं हो सकता कंफ्यूजन। बहुत सारे लोग पता है क्या कहते हैं, दही जम गई, जबकि क्या होता है, दही, दही खट्टा है, दही खट्टा है, ठीक है। और ये लिख के आता है ना दही जम गई या दही जमा दो, तो वो सब सेंटेंस गलत होते हैं। दही नहीं जमती, दूध जमता है, ठीक है, याद रखना। तो ऐसे क्वेश्चन आता है, दही जम गया, दही जमा दिया, मगर दूध जमाते हैं हम लोग, ठीक है, ये एक चीज़ ये रखना। और दही हमेशा क्या होता है, पुल्लिंग होता है, खट्टा। तो आंसर क्या हो जाएगा इसमें? रोटी, रोटी जल गई, इसमें स्त्रीलिंग पूछ रहा था ना, हाँ, तो आंसर क्या हो जाएगा? रोटी जल गई, ठीक है, याद रखना। अब देखो जैसे दही है ना, इस तरीके से एक व्याकरण, ये शब्द भी कंफ्यूज कर सकता है, तो इसे भी याद रख लो। देखो मैं अपनी तरफ से बेस्ट दे रहा हूँ, स्टार मार्क करके लिख लेना इस पर, और इस वीडियो को शेयर करने की जिम्मेदारी आपकी है, ठीक है, तो प्लीज़ कर दिया करो, ठीक है ना। अब बार बार मैं बोलूँ ना तो मुझे खुद सुनने में अच्छा लगता, तो आप लोगों को क्यों अच्छा लगेगा, सीधी बात है। राम खाना खाता है या राम आम खाता है। अब देखो पहले मैं एक चीज़ बताऊँ, अगर ने आ रहा है परसर्ग या कारक, तो वो हमेशा क्या होगा, कृतवाच्य होगा। एक चीज़ तो ये याद रख लो। अगर ने नहीं दे रखा तो इसे बदल के देखो, राम की जगह मीरा लिख के देखो, मीरा आम खाती है, राम आम खाता है, तो क्रिया किसके हिसाब से बदल रही है, कर्ता के हिसाब से, तो कौन सा हो जाएगा इसमें, कृतवाच्य हो जाएगा। क्या हो जाएगा, कृतवाच्य, ठीक है, याद रखना। नेक्स्ट, अच्छा देखो और बताऊं एक चीज़, भाववाच्य क्यों नहीं होगा इसमें, राम आम खाता है, क्या खाता है, आम, और इसमें क्या आती है, अकर्मक क्रिया आती है, तो ये तो हो ही नहीं सकता, ऐसे ही काट दिया करो, ठीक है। और ये क्यों नहीं होगा कर्मवाच्य, क्योंकि इसमें से द्वारा या के द्वारा नहीं लिखा हुआ, अगर ये नहीं लिखा हुआ तो ये तो बिल्कुल नहीं होगा, ऐसे काट दो। नेक्स्ट, हिंदी दिवस कब मनाते हो आप? हिंदी दिवस मनाते हो चौदह नवंबर को, और विश्व हिंदी दिवस पूछ ले तो दस जनवरी को, याद रखना। और कितनी है हिंदी में बोली, कितनी है हिंदी की बोली, हिंदी बोली कितनी बताओ, अठारह। हिंदी किस परिवार की भाषा है, भारोपीय। हिंदी की प्रकृति कैसी है, श्लिष्ट योगात्मक, याद रखना। हिंदी किस भाषा का शब्द है, फारसी का।
हिंदी या भाषा रिलेटेड आर्टिकल 343 से लेकर तीन सौ इक्यावन के बीच, ठीक है। भाग सत्रह में अनुसूची किसमें? आठ में। कितनी भाषाएँ? बाईस भाषा दे रखी, उनमें से एक हिंदी है अपनी, ठीक है, याद रखना। और हिंदी क्या है अपनी? राजभाषा है, राष्ट्रभाषा मत कर देना कहीं, राष्ट्रभाषा कर दो। राष्ट्रभाषा वो होती है जो अधिकांश लोगों द्वारा राष्ट्र के बोली जाती है, मगर हिंदी क्या है अपनी? राजभाषा है। अपने देश में कितनी सारी तो लैंग्वेज है। आंसर क्या हो जाएगा? सी। और पाँच जून को क्या मनाते हैं, अगर ये कोई बता पाए, क्या हम पाँच जून को पर्यावरण दिवस मनाते हैं या नहीं मनाते, ये बताना आप में से कोई, ठीक है। इतना सब ये जो फैक्ट होता है ना, लिख लेना यार प्लीज़। नंबर कटेंगे ना तो फिर मुझे तो अच्छा नहीं लगेगा, नंबर तुम्हारे कटेंगे और बुरा मुझे फील होगा उसमें। तो क्वेश्चन नंबर चौबीस, इसका जवाब दोगे आप अगर थोड़ा भी ध्यान से सुन रहे हो तो। ऊपर ही जवाब दिया है मैंने इसका, और नहीं आ रहा हो तो कोई दिक्कत नहीं यार, पूछो, पचास बार पूछो, एक लाख बार पूछो, पूछो तो सही। वीर रस के कवि कौन है? देखो ट्रिक से याद कराता हूँ। वीर लोगों में क्या होता है, वीर रस का स्थायी भाव क्या है? उत्साह। अगर किसी में उत्साह है, कहते हैं ना कि इस लड़के से मत ऊधम कर, इस लड़के से मत अटक, अटक मतलब होता है परेशान कर, ये तो भूसा भर देगा, ये बॉडी बिल्डर टाइप है, इससे दूर रहे थोड़ा। तो आंसर क्या हो जाएगा? भूषण। ऐसे याद कर लेना, ठीक है। नेक्स्ट, सेठ ने नौकर को पैसे दिए, सेठ ने नौकर को क्या दिए? पैसे दिए। किसको दिए? सेठ ने पैसे किसको दिए? नौकर को दिए। तो इसमें कितने कर्म हो गए? दो कर्म हो गए, एक तो पैसा और दूसरा नौकर। नेक्स्ट, ईश्वर करे तुम पास हो जाओ, ईश्वर करे तुम पास हो जाओ, तो हम क्या ईश्वर को आज्ञा दे सकते हैं? गलत। संकेत है नहीं है, तो ये क्या इच्छावाचक है, आपकी इच्छा है, ये क्या है? इच्छा। आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट, अब इसमें बताना है कि सूर्य का कौन सा पर्यायवाची नहीं है, सूर्य का पर्यायवाची कौन सा नहीं है। देखो दिवाकर होता है, रश्मि रथी होता है, कमलाकर होता है, मगर जो निशा है, निशा मतलब तो रात्रि होता है, क्या होता है? रात्रि, तो ये तो होगा नहीं। निशाकर किसका हो जाएगा फिर? चंद्रमा का, ठीक है, याद रखना। और एक चीज़ और याद रखना, अंशुमाली किसका? सूर्य का, ठीक है। और दिनेश याद रख लेना, रखना चाहें तो आप। नेक्स्ट, नेक्स्ट है उसका लड़का लंबा है, किसका लड़का लंबा है? उसका लड़का लंबा है। तो इस वाक्य में विशेषण पूछ रहा है। विशेषण चार प्रकार का होता है, गुणवाचक, संख्यावाचक, सार्वनामिक और परिमाणवाचक। तो क्या है? लंबा है, लंबा क्या हो जाएगा इसमें? विशेषण, ठीक है। और लड़का क्या हो जाएगा? विशेष्य, क्या हो जाएगा? विशेष्य, ये हो जाएगा विशेषण, ठीक है, याद रखना। आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट, चतुर विद्यार्थी से प्रश्न पूछो, क्वेश्चन नंबर दो, जवाब दोगे आप कि कौन सा विशेषण है। विद्यार्थी की विशेषता क्या है यहाँ? यार बहुत बार बताया है, प्लीज़ बताना अच्छे से, ठीक है। अच्छा, अगर मैं ये कह दूं कि बहुत चतुर विद्यार्थी से प्रश्न पूछो, तो इसमें ये बहुत क्या है, प्रविशेषण है या नहीं है, ये भी बताना आज। नेक्स्ट देखो तंडुल, तंडुल का तत्सम का तद्भव रूप पूछ रहा है। अब देखो बिल्कुल यार मैं तो बिल्कुल नहीं कहता याद करो, एटलीस्ट तुम्हें ये बताया ना मैंने, ये णा किसमें बदल जाता है, ना में बदल जाता है, बताया है ना, ये णा ना में बदलता है। अब यहाँ पे कितना ये पूरा है कि आधा है, आधा ना है, आधा ना है, तो आधा ना में बदल दो, या तो हलंत वाला या इतना। अब, अब आप कहोगे कि सर इसमें ना नहीं, इसमें नहीं, इसमें नहीं, इसे काट दो, अब ये होगा सर या ये होगा। अब तुम ये बताओ यार, ये बीच में आ रहा है, कहाँ आ रहा है, बीच में आ रहा है, तो ये होगा, साइड से आ रहा है जो इसे लगा दोगे, और लगा कैसे दोगे यार, अब बिल्कुल नहीं लगाओगे, दिमाग लगाना पड़ेगा तुम्हें, ऐसे थोड़ी ना हिंदी बिल्कुल ही थोड़ा सा समझना पड़ेगा ना। अब देखो मैं बताता हूँ, या का किसमें परिवर्तन हो जाता है, जा में हो जाता है, छा का किसमें हो जाता है, खा में हो जाता है। ये दो तीन बेसिक बेसिक सी चीज़ें हैं ना, याद रख लो। टा किसमें बदल जाता है, ड़ा में बदल जाता है, याद रख लो, ठीक है, बाकी हो जाएगा इस तरीके से अगर आप करना चाहेंगे तो। थोड़ा थोड़ा बेसिक चीज़ें जो बताता हूँ ना लिखते जाया करो, आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट, व्योम का पर्यायवाची कौन सा नहीं है? देखो व्योम का अंतरिक्ष, अंबर, नभ, ये सब होते हैं, ठीक है, शून्य भी होता है। अब कौन सा नहीं, पीयूष नहीं है। पीयूष का मतलब क्या है? पीयूष, सोम, सुधा, अमृत, जीवनोदक, देवप्रिय, ये सब किसके हैं? पीयूष के। आंसर हो जाएगा सी। कौन सा पर्यायवाची नहीं है व्योम का? सी नहीं है। नेक्स्ट, इसमें से कौन सा पर्यायवाची युग्म सही नहीं है? देखो आप पे कुछ नहीं आता, बिल्कुल पर्यायवाची याद नहीं की, मैं तो ये कह रहा हूँ, कम से कम मैंने इतना तो बताया जिसके पीछे धी जुड़ जाए, किसमें होता है बताओ? समुद्र में। जितने भी जल के पर्यायवाची या पानी के पर्यायवाची, दा जोड़ दो पानी के पर्यायवाची के तो ये किसके हो जाते हैं? बादल के हो जाते हैं, और जा जोड़ दो तो कमल के हो जाते हैं। इतना तो बताया है ना मैंने। तो देखो सरोवर, पुष्कर, ये तो तालाब के हैं, ये सही है। पुरंदर, अमरपति और महेंद्र, ये सब के हैं। सुरपति, ये सब इंद्र के हैं। फणी, उरग, ये सब किसके हैं? सारंग, फणीस, ये सब किसके हैं बताओ? सर्प के हैं। अब ये जलधि और ये आ रहा है दा, ये तो किसका है? बादल का। ये किसका है बताओ? ये किसका हो जाए? समुद्र का। तो यही तो अलग है, कौन सा सही नहीं है, सही नहीं है ये पूछ रहा है। एटलीस्ट इतना कर लो भाई साहब, बहुत मजा आ जाएगा, एक बार कर लो हिंदी जितना बताता हूँ उतना। नेक्स्ट, वो आप में से बताना कि कितने लोगों के हो जाते हैं सही, जिस हिसाब से मैं बताता हूँ। इसमें से पूछा है रात्रि का पर्यायवाची कौन सा नहीं है? तो रजनी, विभावरी, निशा, ये सब है। समीर किसका है? पवन का है तो समीर, ठीक है। नेक्स्ट, अब देखो पिताजी बाजार से सब्जी लाया, अच्छा लाया बोल दोगे, लाया बोलोगे ना एक चप्पल आएगी उधर से खिस, हवा में आती हुई आएगी उड़ती हुई चप्पल मम्मी की। लाया को अपने आप क्या बोल दोगे? लाए।
ठीक है, तो पिताजी बाजार से सब्जी लाइए होगा। तो प्लीज़ यार देखो तुम लोग उतनी मेहनत नहीं कर रहे हो, मैं देख रहा हूँ कमेंट में ना कुछ लोगों के गलत आंसर्स आते हैं, तो आप लोग मेहनत करना शुरू करो पहली बात। और बाकी ना समझ में आएगा तो पूछा करो ज़्यादा से ज़्यादा, कितनी भी बार पूछना हमेशा बताऊँगा। गाने का क्या किया जाता है? अभ्यास किया जाता है। कसरत, कोई यहाँ पे जिम चल रही है जो कसरत हो जाएगी? खुद बताओ, सोच लो थोड़ा। जिम कर रहे हो जो कसरत करोगे, अभ्यास करोगे गाने का। मैं गाने की अभ्यास नहीं होगा, सॉरी, कर कर हूँ मैं गाने का अभ्यास कर रहा हूँ, मैं गाने का अभ्यास, देख रहे हो जल्दबाजी में बढ़िया रहा, बच गया, नहीं गलत हो जाता, कल कराना पड़ता सही। आंसर होगा डी। नेक्स्ट, ऐसी बेसिक गलतियाँ हो जाएगा अगर तुम्हें दिखा करे तो पूछ लिया करो। सूर्योदय, अब देखना बहुत सारे कहेंगे संधि नहीं आती, अरे सर संधि करा दो। स्वर संधि, व्यंजन संधि, विसर्ग संधि सबको पता है। उदय लिखना आता है नहीं आता? उदय होता है कि उदय होता है? ये होता है उदय। सूर्य होता है या सूर्य होता है? सूर्य होता है यार। तो दोनों सेंस वाले शब्द निकाला करो, आंसर हो जाएगा सी। ठीक है, नेक्स्ट है एड़ियाँ घिसना, दौड़ धूप, उल्टी माला, अहित सोचना, गीदड़ भभकी दिखावट। अब ये जो गाल फूलना है इसका मतलब है रूठना। शादी में क्या होता है, फूफा जी और जीजा जी रूठ जाते हैं ना, मुंह फुला के बैठ जाते हैं, हमें तो कोई पूछ ही ना रहे हो, मतलब।